दोस्तों नमस्कार हम डेरी फार्मिंग में ऐसे कारणों की बात कर रहे हैं जो जिनके कारण भारत में जो गाये हैं वो दूद का उत्पादन कम करती है तो साथियो हम कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो गाये की अनुवान्सिक श्रम्दा या जनेटिक से सम्बंदिता है उनसे हम बात कर लेते हैं तो साथियो जैसे अगर हम बात करें भारत में एच्चाफ और साहिवाल गाये हैं उनको अगर डेरी फार्मिंग से आपको अच्छा प्रोफिट लेना है और दूद का रेट आपको 40-42 रुपे के आसपास मिल रहा है गाये के इसाप से तो फिर वहां पे अपनी जो इंडिय लेके जाना है और पसों से ज्यादा से ज्यादा दूद का उत्पादन लेना है तो हमें उनकी जैनेटिक्स के बारे में कुछ जानकारी अवश्या रखनी चाहिए आपने डेरी फार्म में सेट में इन्वेस्टमेंट किया है आप यह चाहते हैं भी कमर्शियल लेवल पे ब पसों से ज्यादा है उस पे हम बात करेंगे तो उसमें आता है जैनेटिक्स में आपने कुछ जो ऐसे ट्रैट्स हैं जो जिनको हम डेरी ट्रैट्स बोलते हैं जैसे दूद की मातरा फैट असनुद की मातरा दूद देने का जो अव्दी है कितने लंबे समय तक जो गाये है और इसके साथ में कुछ ऐसे क्रेक्टर्स हैं, क्वालिटेटीव क्रेक्टर्स हैं, जो डेरी पसु में होना बहुत जिरूरी है. जैसे कि dairy पसू को aggressive नहीं होना चाहिए वो machine milking के हिसाब से उसको settle हो जाना चाहिए आप अगर उनको खुला छोड़ते हैं तो एक पसू जूसरे पसू को चोटने पहुं चाहिए तो उनका जो behavior है वो भी अच्छा होना चाहिए तो अगर हमें dairy farming में edge of guy को हम रख रहे हैं तो उसके कुछ genetic से related कुछ खूबी है जिनकी हम जर्चा करेंगी सबसे पहला क्या lactation length lactation length का मतलब ब्यांत के बाद में गाय कितने समय तक दूद का उत्पादन करती है edge of guy 305 दिन जो standard है उतना दूद अराम से दे सकती है आजकल कुछ कंपनियां इतना कलेम करती हैं भी वो गाये 10 महिनी के वजाए 11 महिने 12 महिने 365 दिन तक भी दूद का उत्पादन करती है मतलब 10 महिनी के वजाए वो 12 महिने तक दूद का उत्पादन कर सकती है क्योंकि उनकी genetics ऐसी होगी उनको selection करते वक्त ऐसे पस्वों को selection किया गया जिनकी जो lactation length थी वो अच्छे दी तो ये खुबी आपको edge of guy में देखने को मिलती है साइवाल या फिर जो अपने Indian breeds है उनमें देखने को नहीं मिलती है तो edge of guy का जो lactation length वो comparatively Indian breeds की तुलना में ज्यादा है उसके बाद में है milk production में साथियो दूद का volume दूद की मातरा कितनी है दूद की मातरा पे निरवर करता है total fat और SNF किसान बाई वो कितनी मिलने वाली है और आपको दूद का मुल्य fat और SNF पे ही मिलने वाला है इस पे अमने लास्ट वीडियो में चर्चा करें थी भी ओसतन 10 लिटर की अगर भैंस है और 20 लिटर की HF गाय है तो उनके total solids में कितना difference है तो साथियो दूद का volume HF गाय का ज्यादा है काफी ज्यादा है आप PDF जैसे fair में देखेंगे 70-75 लिटर तक जो HF की गाय है वो दूद का उत्पादन करती है और वहाँ पे वो आजकल fat को भी measure करते है तो fat corrected milk आप देखेंगे तो HF गाय ज्यादा produce करती है अपने Indian breeds की तुल बिलने वाली है तीसरा साथियो persistency persistency का मतलब है कि किसी भी पसो को cowing के बाद में या ब्यांत के बाद में जो दूद का volume एक time के बाद में 60-70 दिन तक दूद का volume बढ़ता है उसके बाद में धीरे-धीरे दूद का volume है जो कम होता है एक महिने में दूद का volume कितना कम हो रहा ह उसको हम बोलते हैं persistency तो HF गय की जो persistency रहती है वो 5% के आसपास रहती है मतलब 100 दिन के बाद में जो दूद का volume है वो 5% हर महिने कम होता जाएगा वहीं पे अगर persistency हम Indian breeds की बात करें HF और साईवाल और मुर्रा बफलो है या दूसरी बेंसे उनकी बात करें तो उनकी persistency ह हो सकती है 20% तक मतलब HF गय का दूद कितना हो रहा था कम हर महिने 5% तक लेकिए जो Indian breeds से उनका 15 से 20% दूद हर महिने कम हो सकता है तो उनका दूद बहुत तेजी से ब्यांत के 100 दिन बाद में कम होता है तो उससे फिर आपको total दूद का volume है जो कम मिलता है तीसरा इसमें उस गाय का जो वेवहार है वो बहुती शान्त होना चाहिए शान्त का मतलब वो जो animal handler है उनको चोटने पहुंचाए और आपस में एक दूसरे को चोटने पहुंचाए तो साधियो animal का जो behavior है वो HF गय का बहुती शान्त behavior है साहिवाल और मुर्रा के comparison में अगर आपने साहिवाल या इंडियन जिसे हरियाना ब्रीड रखी है गाय की तो उनकी जो बुरी आदत क्या है kicking वो गाय है जो लात माती है तो उसके लिए आप वो दूद निकालने वक्त उसको बांधना पड़ता है फिर एक गाय दूसरी गाय को भी नुकसान पहुंचा सकते तो उनका जो behavior है वो कम labor रखे कम व्यक्ति ज्यादा पसों को रखे तो HF गाय को वो ज्यादा suit करता है क्योंकि उस animal का behavior श्यांत है अग्रेशिव नहीं है तो ज्यादा handlers की जरूरत नहीं पड़ती है HF गाय को आप खुला भी रख सकते हैं तो ये कुछ characters हैं जिनके कारण HF गाय एक ज्यादा suitable animal है और genetic selection के कारण HF गाय का जो दूद का उतपादन है वो हमारे देश की गायों की तुलना में ज्यादा है अगर दूद का volume ज्यादा है तो total fat और SNF भी वो पसों ज्यादा produce करता है तो इसलिए अगर Indian condition में हमें HF की बजाए साइवाल या बफलो को अगर आप आगे लेक लेके जाना चाहते हैं तो grass root level पे जो उनका selection है विज्यानिक को द्वारा selection करके एक ऐसी breed त्यार करनी चाहिए कि साइवाल या मुर्रा में जो पसों हों वो डोसाइल हों शांत सवाब के हों दूद का volume वो ज्यादा produce करे लंबे समय तक दूद का उतपादन करे ताकि उन्ही पसों से हम dairy farming को आगे लेके जा सकते हैं प्रजेंट के सिनेरियों में HF गाए को बहुत लंबे समय से उनका जो selection है बहुत ही accurate selection है अच्छा selection होने के कारण वो गाए ज्यादा दूद का उतपादन करती है लंबे समय तक दूद का उतपादन करती है और उस animal का जो behavior है वो भी जो characters हैं उतने उनको match नहीं करते हैं dairy को business के तोर पे अगर हम settle करना है तो सत्यों यह कुछ points थे अब जो Indian breeds हैं उनको हम आजगल आख देखेंगे जैसे भैसे हैं या साहिवाल गाये हैं उनकी जो population है day by day कम हो रही है आप sensors अगर देखते हैं तो उनकी population कम होने का कारण यह ही है कि उनकी दूद देने का जो time है वो कम है पीक के बाद में दूद त्यजी से कम होता है उनकी जो handling है वो proper नहीं है और एक है काफ के परती उनका लगाव यह भी एक बड़ा डीमेरिट है Indian पसों की जिससे अगर भेंस है भेंस में अगर उसका चुटा काफ उसके पास में न ज्यादा रहता है हार्मोन के कारण और वो animal को काफ की ज़रूरत नहीं रहती है दूद देने के लिए क्योंकि दूद का production ही इतना ज्यादा है तो यह एक बड़ा positive point है HF के हिसाब से है जो की Indian breeds में कहीं ने कहीं missing है तो साथ यह animal का behavior दूद देने की समता दूद का volume total fat SNF HF ज्यादा produce करती है मैं किसी भी breed को demon नहीं कर रहा हूं या promote नहीं कर रहा हूं मैं जो scientific basis है उस पर आप तक जो बाते हैं वो पहुंचाने की कोशिस कर रहा हूं तो साथियो अगर आप dairy farming plan कर रहे हैं तो इन सारे points को आपको consider करना चाहिए ताकि आप dairy farming में नुकसान आपको कम हो और जैसे मैंने पिसले वीडियो में बताया था एच आफ गाय में इंडियन कंडिशन में जो tick born diseases हैं वो ज्यादा आती हैं फोड़ा गर्मी में एच आफ गाय ज्यादा परेशान होती हैं उनको जो management है वो आपको perfect करना चाहिए अगर ये सारे चीज़ें आप करते हैं तो एच आफ गाय आपके dairy farming के लिए बहुत suitable है और आ आप dairy farming को लंबे समय तक आगे लेके जा सकते हैं थैंक यू